यशोधरा थाना अंतर्गत तलवार लेकर परिसर में उत्पात मचाते दो लोगों को गिरफ्तार किया गया। आरोपी वैशाली नगर निवासी श्याम बाबू पुरुषोत्तम कुसेरे और संजीवनी कॉटन निवासी मोहम्मद अलीम हुसैन मोहम्मद जैनुले बताए जा रहे हैं। उनके पास से तलवार समेत अन्य धारदार हथियार भी जब्त किए गए हैं। शाम करीब साढ़े पाँच बजे इलाके में गश्त कर रही पुलिस टीम को पता चला कि तुकड़ोजी हॉल के सामने एक युवक तलवार लेकर लोगों को डरा धमका रहा है। पुलिस टीम मौके पर पहुंची तो जानकारी सही साबित हुई। श्याम बाबू ने जैसे ही पुलिस को देखा तो वह भागने लगा, लेकिन पुलिस ने उसका पीछा कर धर दबोचा और उसके पास से तलवार जब्त कर गिरफ्तार कर लिया। इसी प्रकार रात करीब 10 बजे थाने के डीपी स्क्वाड को सूचना मिली कि गरीब नवाज नगर में एक व्यक्ति गाली गलौज करते हुए आने जाने वाले लोगों को धमका रहा है। वह लोगों को पत्थर भी मार रहा है। मौके पर पुलिस ने उसे पकड़ा। पूछताछ में उसने अपना नाम मोहम्मद अलीम बताया है। तलाशी लेने पर उसके पास से एक धारदार चाकू मिला है और उसे गिरफ्तार कर लिया। दोनों मामलों में पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। यह दोनों कार्रवाई DCP Nilotpal, ACP Roshan Pandit, senior PI Ashok Meshram के मार्गदर्शन में एपीआई श्रीनिवास दराडे, जितेंद्र भार्गव, विनोद सोलव, अक्षय सोरते, मनीष भोसले, सोएब नीतीश, विशाल साकरे, विनोद पलकी, धोटे, प्रसन्नजीत आदि ने की। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।